अब ये ETF जो होता है ना, ये सेम इसको आप क्या कर सकते हो, ये सेम एज स्टॉक। मुझे ट्रेड करना है, ट्रेड करने के लिए मुझे 5x का ये मार्जिन दे रहा है। अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ ETFs की। ETFs कितने टाइप के होते हैं? ETF, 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 हर जगह ETF चल रहा है भाई। ये ETF है क्या और ये ETF का भाव दो सौ बहत्तर रुपये क्यों चल रहा है? और अगर मैं एक ETF को बाय करने के लिए जाता हूँ तो मेरे को पचास पचपन रुपये ही चाहिए और पचास पचपन रुपये से भी मैं ETF को बाय कर सकता हूँ। निफ्टी फिफ्टी का ETF, आखिरकार ये ETF होता क्या है? जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप, आप काफ़ी अच्छे होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में हम यही डिस्कस करने वाले हैं कि एग्जैक्टली ETF क्या होता है, ETF trading क्या होती है और कैसे ये ETF mutual fund से अलग है और क्यों आपके लिए बेनिफिशियल है, किन लोगों को ETF trade करना चाहिए, क्या इसके पीछे के रीज़न है, कैसे अच्छे ETFs को सिलेक्ट करें। तो काफ़ी सारे क्वेश्चंस हैं। आज की इस वीडियो में हम इन्हीं क्वेश्चंस के डाउट्स क्लियर करने वाले हैं, क्योंकि लास्ट कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो डाला था जिसमें काफ़ी सारे लोग के क्वेश्चंस आए थे, डाउट्स आए थे ETF से रिलेटेड कि भाई ETF पर वीडियो बनाओ। तो अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल नोटिफिकेशन को दबा दो, क्योंकि आप लोगों के लिए ETF के ऊपर वीडियो आ गया है। नेक्स्ट किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए कमेंट करके जरूर बताना। बिना आपका समय वेस्ट किए सीधा आपको मैं बोर्ड पर लेके चलता हूँ और आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा ये निफ्टी फिफ्टी ETF लिखा, लेकिन इसमें निफ्टी फिफ्टी का वर्ड है, एक निप्पॉन इंडिया लिखा हुआ है, एक ETF लिखा हुआ है। यार निफ्टी फिफ्टी है तो निफ्टी फिफ्टी तो चौबीस हज़ार के आसपास चल रहा है, लेकिन ये दो सौ सत्तर क्यों चल रहा है? और इस दो सौ सत्तर के भाव पर अगर मेरे को इसको एक क्वांटिटी को बाय करना है, भाई मेरे से चौवन ही रुपए मांग रहा है, मेरे को फाइव एक्स मार्जिन भी मिल जा रहा है, फिर ये तो बहुत ही अच्छी चीज़ हुई ट्रेड करने के लिए। लेकिन अगर इसको ट्रेड करना है, इसको बाय करना है, सेल करना है, तो इसके बारे में जानना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है कि एग्जैक्टली ये है क्या। तो काफ़ी सारे लोगों के क्वेश्चंस आए थे, उस क्वेश्चंस को कुछ इस तरीके से मैंने सिंप्लीफाई किया आप लोगों के लिए। पहला है कि ETF trading क्या है ये समझेंगे, ठीक है। टाइप्स ऑफ ETF, कितने टाइप्स के ETFs होते हैं, सेलेक्ट कैसे करना है, इवेल्युएट कैसे करना है ETFs को, उसको समझा जाएगा। फिर आएगा difference between mutual fund and ETFs। Mutual fund और ETF, काफ़ी लोगों को म्यूचुअल फंड और ETF एक जैसा लगता है, लेकिन बहुत बड़ा डिफरेंस है, बहुत बड़ा डिफरेंस है, ठीक है। ड्रॉबैक्स क्या है, बेनिफिट्स क्या है ETFs के, काफ़ी सारे बेनिफिट्स हैं, कुछ ड्रॉबैक्स भी समझेंगे और इसको कैसे परचेज किया जाए, कैसे बाइक सेल किया जाए, कैसे इसको ट्रेड किया जाए, इसको भी हम समझने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अपन टॉपिक पर चलते हैं और इसको समझते हैं कि अगर आपने देखा होगा, फॉर एग्जांपल अगर आपको ETF को ट्रेड करना है, ETF का ऑप्शन अगर आपको चाहिए तो आप धन पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे रहा है, वहाँ से आप अपना अकाउंट ओपन करके सीधा धन पर आपको काफ़ी सारे ETFs के ऑप्शन मिल जाते हैं, म्यूचुअल फंड मिल जाता है। मैं सीधा ETF पे जा रहा हूँ। अब आप देखोगे यहाँ पर तो ETF ही ETF है, निप्पॉन इंडिया हो गया, DSP Nifty हो गया, ICICI हो गया, कोटक निफ्टी हो गया, ठीक है, और भी कई सारे HDFC Nifty हो गया, फिर यहाँ पे ब्रॉड इंडेक्स के ETF हो गए, ठीक है, सेक्टोरियल इंडेक्स के हो गए, कई सारे ETF है।
अगर इतने सारे ETFs है तो इनको भी इन, कहीं ना कहीं इनको कोई ना कोई ट्रेड करता है। हम सिर्फ ऑप्शंस के पीछे भागते रहते हैं, स्टॉक्स के पीछे भागते भागते रहते हैं, लेकिन कोई है जो स्मार्ट इन्वेस्टर है जो काफ़ी सेफ अपने पैसे को लेके मार्केट में काम करता है, वो अभी इन ETFs के पीछे जा रहा है, ठीक है। तो हम सबसे पहले समझते हैं कि एग्जैक्टली ETF क्या है। चलिए सबसे पहले ये समझते हैं कि व्हाट इज ETF। ETF का मतलब क्या है? एक्सचेंज ट्रेडेड फंड। काफ़ी सारे लोग थोड़ा सा गलत इसका मीनिंग ले लेते हैं, ठीक है। ETF, इक्विटी ट्रेडेड फंड या कई सारे नाम बहुत सारे लोगों का मैं देख रहा था कमेंट सेक्शन में आ रहे थे, बट आपको इसका क्लियर मीनिंग पता होना चाहिए। इसका मतलब है एक्सचेंज, एक्सचेंज ट्रेडेड फंड। अब ये ETF जो होता है ना, ये सेम इसको आप क्या कर सकते हो, ये सेम एज स्टॉक। जैसे आप स्टॉक्स को क्या करते हो, बाई या सेल करते हो, एंड वो सेम डे आपके पोर्टफोलियो में आ जाता है, आपकी पोजीशंस में आ जाता है, ठीक है। आपके पोर्टफोलियो में सेम दिन आ जाता है, वैसे ही आप किसी भी ETF को बाई या सेल कर सकते हो, पहला चीज़, ठीक है। उसको भी बाई या सेल किया जा सकता है, वो भी सेम डे आपके पोर्टफोलियो में आ जाता है, ठीक है। अब आपने, मैंने अभी आपको एक चीज़ दिखाई थी कि वहाँ पर आपको देखने को मिला था फाइव एक्स मार्जिन का ऑप्शन देखने को मिला था। जैसे आप स्टॉक्स के अंदर ट्रेड करते हो या स्टॉक्स को बाय सेल करते हो, स्टॉक्स को ट्रेड करते हो, तो स्टॉक्स में आपको जब आप ट्रेड करने के लिए जाते हो तो आपको फाइव एक्स मार्जिन मिल जाता है, ठीक है। वहीं आप जब ETF को भी बाय करने जाते हो तो यहाँ पर भी आपको क्या मिल जाता है, फाइव एक्स का मार्जिन मिल जाता है, ठीक है। तो सेम एज स्टॉक्स, जैसे आप किसी भी स्टॉक्स को बाय सेल करते हो, बाय सेल करने के बाद उसको फाइव एक्स मार्जिन तो आप बाय सेल करते हो, इंटरडे के अंदर ट्रेड करते हो, उसके बाद उसको पोर्टफोलियो में वो आपके तुरंत देखने लग जाता है कि फॉर द ट्रेडिंग पर्पज जैसे आप स्टॉक्स को ट्रेड करते हो वैसे ही आप ETF को बाय करके रख सकते हो, ETFs को लेके बैठ सकते हो, क्योंकि यहाँ पर भी आपको ट्रेड करने की अपॉर्चुनिटी मिल जाती है ETFs को, ठीक है। सेम डे के अंदर बाई सेल आप कर सकते हो, ETFs को लेके होल्ड भी कर सकते हो, यहाँ पर आपको फाइव एक्स तक का मार्जिन मिल जाता है। तो एक्सचेंज ट्रेडेड फंड ETF जो है वो सेम एज आपके स्टॉक के तरीके से होता है। तो काफ़ी लोगों को मिसकंसेप्शन होता है कि यार ETF और म्यूचुअल फंड एक ही है, नहीं, इसको भी मैं आगे आपको बताऊंगा। अभी आपको सिर्फ इतना समझना है कि ETFs क्या होते हैं, ठीक है। सो आई होप आपको थोड़ा सा ETF क्लियर हो गया होगा। अब ETF कैसे, अब अगर आप धन के प्लेटफॉर्म पर जाएंगे जहाँ पर आपको ETF के बारे में सारी वो मिल जाएगी, अपडेट्स वगैरह मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप होम सेक्शन में जाएंगे, नीचे आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक डाला है, वहाँ से आप अपना अकाउंट ओपन करके धन पर अपनी ट्रेडिंग जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ETFs का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, देखो ये ETF है, ठीक है। अब यहाँ पर एक ETF मैंने रखा हुआ है, जैसे Nippon India ETF, Nifty fifty ETF, ये मैंने यहाँ पर चार्ट ओपन किया हुआ है। मैं इसको यहाँ से बाई कर सकता हूँ, सेल कर सकता हूँ, ठीक है। ट्रेडिंग के लिए अगर मुझे इन्वेस्टिंग के लिए करना है तो इन्वेस्टिंग के लिए कर सकता हूँ, ठीक है। इन्वेस्टिंग में मेरे को कितना प्रॉपर पूरा फंड मांग रहा है, मुझे ट्रेड करना है, ट्रेड करने के लिए मुझे फाइव एक्स का ये मार्जिन दे रहा है। तो क्या आप म्यूचुअल फंड में ऐसी कर सकते हो? बिल्कुल नहीं कर सकते। अब इसको छोड़ो, अगर मुझे निफ्टी फिफ्टी को ही ट्रेड करना है, फॉर एग्जांपल मेरे को यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी को बाय करना है, निफ्टी फिफ्टी को ट्रेड करना है, ठीक है। मैंने यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी का चार्ट आप लोगों के लिए लगा दिया। तो इसको अगर क्या आप डायरेक्टली बाय सेल कर सकते हो? नहीं कर सकते ना। इसको तो आप डायरेक्टली बाय सेल भी नहीं कर सकते। अगर मैं बाय करने गया नहीं होगा ही नहीं, क्योंकि ये एक इंडेक्स है।
लेकिन मुझे अगर इसको बाय सेल करना है तो मुझे कैसे करना पड़ेगा, मुझे इसको बाय सेल करने के लिए या तो इसके फ्यूचर्स को बाय करना पड़ेगा, फ्यूचर बाय लॉन्ग करना पड़ेगा, शॉर्ट करना पड़ेगा, या मुझे रिस्की साइड में जाके ऑप्शंस को ट्रेड करना पड़ेगा, डेरिवेटिव्स को ट्रेड करना पड़ेगा, कॉल पुट यहाँ पर ऑप्शन चेन खोल के कॉल एंड पुट लगा के इसको ट्रेड करना पड़ेगा। जो कि क्योंकि यहाँ पर एक, एक इंडेक्स इसके इसको मैं बाय करने चाहूँगा तो चौबीस हज़ार मेरे को चाहिए, चौबीस हज़ार पे चल रहा है निफ्टी, लेकिन मैं बाय कर नहीं सकता, तो मुझे फ्यूचर चाहिए, फ्यूचर में बाय करने के लिए मार्जिन भी ज़्यादा चाहिए, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि यार मेरे को यहाँ पर पिछहत्तर एक्स मार्जिन मिल जाए, जो कि हमको ऑप्शन में देखने को मिल जाता है। चौबीस हज़ार रुपये का जो ऑप्शन है वो आपको सौ डेढ़ सौ रुपये में मिल जाएगा ना, तो यहाँ पर रिस्क भी बहुत ज़्यादा है। ओके, तो हम ये नहीं कर सकते, तो क्या कर सकते हो आप निफ्टी को ट्रेड करने के लिए? इसको ट्रेड करने के लिए आप इसके ETF में जा सकते हो। आप इंट्राडे में करना चाहते हो, you can trade on intraday. एक ETF निफ्टी का एक ETF आपको बाय करने को मिल रहा है जो कि दो सौ बहत्तर में मिल रहा है, फाइव एक्स मार्जिन के साथ आपको चौवन रुपये में मिल रहा है। मुझे इसको होल्ड करके रखना है, बाय करके रखना है, होल्ड करना है कल परसों नरसों अगले कुछ टाइम बाद, क्योंकि निफ्टी करेक्ट हुआ है, मुझे कुछ टाइम बाद इसको बेचना है, तो मैं डायरेक्टली यहाँ से इसको बेच सकता हूँ। जैसे निफ्टी जितना रिटर्न देगा मुझे उतना रिटर्न यहाँ पर मिल जाएगा। निफ्टी इंट्राडे के अंदर जितनी मूवमेंट देगा उतना मूवमेंट ये भी देगा, ठीक है। लेकिन मैं निफ्टी में काम नहीं कर रहा हूँ और निफ्टी के कंपेरिजन में, स्टॉक्स के कंपेरिजन में काफ़ी सेफ और सिक्योर है, ठीक है। तो इसीलिए ETF, इसको ही कहते हैं ETF trading. अगर आप देखोगे यहाँ पर मैंने डेली टाइम फ्रेम की ETF की कैंडल बनी हुई है, सेम एज इट इज वैसी बनी हुई है जैसे निफ्टी में बना हुआ, ठीक है। तो इसी तरीके से ETF में आप ट्रेड करते हो, कुछ इसी तरीके का दिखता है। तो काफ़ी लोगों का मिसकंसेप्शन था कि ETF क्या होता है, म्यूचुअल फंड क्या होता है, स्टॉक्स और ETFs में क्या डिफरेंस है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ ETFs की। ETFs कितने टाइप के होते हैं, ओके। पहला आता है सेक्टोरियल इंडेक्स। जैसे सेक्टोरियल इंडेक्स हो गए, जैसे आपका ईवी सेक्टर हो गया, ठीक है, डिफेंस हो गया, और भी कई सारे जितने भी सेक्टर है, ये सेक्टर वाइज इंडेक्स इंडेक्स को कैटेगराइज करके हर एक सेक्टर का एक ETF बना हुआ है, हर एक सेक्टोरियल इंडेक्स का एक ETF बना हुआ, अभी आपको दिखाऊंगा। फिर आता है इंडेक्स ETF। इंडेक्स कैसे कि जैसे बैंक आपका निफ्टी का हो गया, बैंक निफ्टी हो गया, और भी जितने भी इंडेक्स है, मिड कैप स्मॉल कैप हो गया, तो वो भी एक तरीके से सेक्टर वाइज ही है, बट स्टिल आपका क्या है, इंडेक्स जितने हैं उनका भी एक ETF आता है। आप इंडेक्स को डायरेक्ट बाय सेल नहीं कर सकते, तो उसको इंडेक्स को ही अगर आपको ट्रेड करना है तो उसकी ETFs के थ्रू आप उसको ट्रेड कर सकते हो। फिर आता है कमोडिटी ETF। तो तीन तरीके की यहाँ पे टाइप्स होते हैं, सेक्टोरियल, इंडेक्स एंड कमोडिटी। अब आपको जैसे यहाँ पर आप जाओगे, धन पे आप जाओगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा लिक्विड, ठीक है, यहाँ पर सेक्टोरियल का ऑप्शन आ गया, ये, ये सेक्टोरियल इंडेक्स है, ठीक है। उसके बाद आपके मतलब ETFs है, तो यहाँ पर मल्टीपल ETFs के ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं। सेक्टोरियल हो, आपको इंडेक्स वाइज लेना हो, किस जो जो जैसे 200 लिक्विड 30 ETF, ठीक है, मोमेंटम ETF, ओके, और 150 क्वालिटी ETF, अल्फा 50 ETF, कई सारे ETFs आपको अलग अलग सेक्टोरियल हो गया, कमोडिटी वाइज हो गया, है ना, इंडेक्स हो गया, एसेट निफ्टी हंड्रेड, ओके, और निफ्टी फिफ्टी एंड निफ्टी इंफ्रास्ट्रक्चर, यहाँ पर आप देख रहे हो इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर है, और भी आपका निफ्टी कंजप्शन सेक्टर का हो गया, और आपके पास कई सारी जैसे निफ्टी एन एम एन सी हो गया, और भी कई सारी अलग अलग सेक्टर है, निफ्टी पी एस ई हो गया, निफ्टी इंफ्रा इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, निफ्टी कमोडिटीज़ हो गया। तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है सेक्टर वाइज इंडेक्स है सारे, मतलब सेक्टर वाइज आपके ई टी एफ्स है, ठीक है। निफ्टी बैंक हो गया, ये एक इंडेक्स हो गया, ये index wise E T Fs means Nifty bank, Nifty P S U bank, है ना, ये इंडेक्स हमारे, Nifty private bank, Nifty bank, Nifty I T एक इंडेक्स का ई टी एफ हो गया, निफ्टी बैंक इंडेक्स का ई टी एफ हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर आपको निफ्टी हेल्थ केयर ये सेक्टर वाइज हो गया, ओके, निफ्टी एफ एम सी जी, ठीक है, Nifty finance service, fin service, fin Nifty के एक्सपायरी आप ट्रेड करते हो तो उसका भी आपको ई टी एफ यहाँ पर देखने को मिल रहा है, निफ्टी हेल्थ केयर I T. तो आपके जो सेक्टर्स के टाइप है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे, जिसमें कि मोस्ट कॉमन जो होते हैं कौन कौन से, सेक्टोरियल हो गया, इंडेक्स हो गया, कमोडिटी हो गया। अब बात करते कि जो आप ई टी एफ को चूज़ करोगे उसकी, उसको कैसे इवेल्युएट करोगे, कैसे सेलेक्ट करोगे। फॉर एग्जांपल जैसा आप ई टी एफ, आप स्टॉक्स को सिलेक्ट करते हो, रिसर्च करते हो, फंडामेंटल्स चेक करते हो इन्वेस्ट करने के लिए, ठीक है, या आप ट्रेड करते हो तो टेक्निकल्स करते हो, समझते हो, म्यूचुअल फंड को भी, को भी देखते हो तो म्यूचुअल फंड में भी कौन सा बेहतर है, कितने साल से काम कर रहा है, क्या चला, हर एक चीज़ देखते हो। वैसे ही अगर आपको ई टी एफ में इन्वेस्ट करना तो इतना ईजी तो होगा नहीं, तो ई टी एफ में इन्वेस्ट करने के लिए आपको उसका ए यू एम चेक करना पड़ता है, ठीक है। ए यू एम क्या होता है अभी मैं आपको थोड़ा सा देसी भाषा में समझा, समझाता हूँ। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे कहूँ कि गाइस मेरे को, मुझको एक करोड़ रुपए चाहिए, तो आप मेरे को एक करोड़ रुपए कैसे दोगे? अगर मैं बाहर ऐसी रोड पे चल रहा हूँ तो आप मुझे सोचोगे भी नहीं देने का। लेकिन अगर मैं चार पाँच करोड़ के घर पे रह रहा हूँ और मैं आपसे कह रहा हूँ मेरे को कैश में एक करोड़ रुपए की नीड है, ठीक है, मैं इत-, आप मेरे को दे दो, तो डेफिनेटली आपके मन में रहेगा कि हाँ यार आप कहीं ना कहीं मेरे को देने की कोशिश, मतलब रखोगे हाँ कि आप पूछोगे कि ये क्यों चाहिए, किस लिए चाहिए, हो सकता कोई दे भी देगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपने मेरे पास एसेट देख लिया है, आपने देखा कि हाँ ये एक अच्छे घर में रहता है, इसका ये पास बड़ा घर है, गाड़ियाँ हैं, काम है, सब कुछ है, मीन्स इसके पास एसेट है। एसेट है तो इसका मतलब आपका ट्रस्ट बनना है, ट्रस्ट बनना है तो इसका मतलब आप क्या करोगे, कहीं ना कहीं पैसा दे सकते हो। तो वही एसेट अंडर मैनेजमेंट कितना है, ये ई टी एफ का साइज कितना है, इसके पास कितना एसेट है, ठीक है। अगर मैं एस बी आई के एक निफ्टी फिफ्टी एस बी आई का जो निफ्टी फिफ्टी का ई टी एफ है उसकी मैं बात करूंगा, वो दो लाख करोड़, ठीक है, दो लाख करोड़ का एसेट अंडर मैनेजमेंट है, उसके पास दो लाख करोड़ के एसेट हैं उसके पास। सो वो बेस्ट ई टी एफ में आता है। कैसे, मैं आपको दिखाता हूँ। उसके बाद वो अभी आपको दिखाऊंगा, उससे पहले आपको बता दूं कि ऐसे जो आपका, अगर आपको किसी ई टी एफ को चेक करना है, सबसे इंपॉर्टेंट होता है उसका क्या चेक करना, ए यू एम चेक करना। उसके बाद उसका उसमें वॉल्यूम कितना है, वॉल्यूम को भी आपको चेक करना करते रहना पड़ेगा। ई टी एफ्स में वॉल्यूम होना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। कुछ ई टी एफ्स देखोगे उसमें कोई वॉल्यूम नहीं हुआ, ऐसे ही पड़े हुए हैं खाली, ऊपर नीचे फ्लक्चुएट कर रहे हैं क्योंकि वॉल्यूम नहीं है। क्योंकि काफ़ी सारे ई टी एफ्स आ चुके हैं तो हर किसी ई टी एफ्स में तो वॉल्यूम जाएगा नहीं, तो अच्छी जिसके जिसके पास ए यू एम अच्छा होगा उसी के पास लोग इन्वेस्ट करेंगे, तो उनका वॉल्यूम अच्छा रहता है, ठीक है। वॉल्यूम अच्छा नहीं है तो आप उस ई टी एफ्स में इन्वेस्ट ना करें।
फिर आता है थोड़ा सा एक्सपेंस रेट की बात करते हैं एंड ट्रैकिंग एरर्स भी आते हैं। एक्सपेंस रेट खर्चा भी होता है, है ना। ETF के एक्सपेंस रेट होते हैं, उनको चेक करना पड़ेगा, है ना। जितना कम एक्सपेंस रेट, रेट होगा, जितना कम ट्रैकिंग एरर होगा, ट्रैकिंग एरर बहुत कम होना चाहिए, एक्सपेंस रेट बहुत कम होना चाहिए, ठीक है। कैसे, अब मैं थोड़ा सा आपको चार्ट पर वापस से लेके चलता हूँ। मैं यहाँ पे मैंने आपको गूगल पर खोल के दिखा दिया। सो, अभी यहाँ पर आपको स्क्रीन पर मैं थोड़ा जूम करके दिखा दूंगा। एसबीआई का कौन सा है, निफ्टी फिफ्टी ETF है, ठीक है। एसबीआई का निफ्टी फिफ्टी ETF है, इसका एनएवी जो है दो, दो सौ चौवन रुपये का है, ठीक है। तो अब आप एक चीज़ देखना, यहाँ पर आप ध्यान से देखो, यहाँ पर आपको देखने मिल रहा, मिल रहा होगा एक्सपेंस रेशियो 0.04% एवरेज कैटे, इस कैटेगरी का जो एवरेज एक्सपेंस रेशियो है 0.05% है, ठीक है। लेकिन इस एसबीआई के जो हमारे पास ETF है इसका 0.04%, तो कहीं ना कहीं अच्छा है एक्सपेंस रेशियो, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं fund size. Fund size, fund size आप देखोगे इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, दो लाख बारह हजार आठ सौ पिचासी करोड़ का इसका फंड साइज है। इसका मतलब एसेट अंडर मैनेजमेंट इसके पास 2 लाख करोड़ के हैं। तो अगर मैं, मेरे को अगर चेक करना तो मैं उस ETFs पर ज़्यादा जाऊंगा जिसका A M U, A M U काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, जिसके पास काफ़ी ज़्यादा एसेट है, ठीक है। ओके, सो इसके बारे में और डिटेल अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, ठीक है। कैटेगरी का एवरेज क्या चल रहा है, इसका क्या चल रहा है, ये निफ्टी के अकॉर्डिंग किस तरीके से एसबीआई का जो ETF है और निफ्टी 50 का है, ठीक है, तो उसको किस तरीके से ट्रैक कर रहा है, ट्रैकिंग एरर आपको बात की जाती है तो प्रॉपरली जिस तरीके से एस बी निफ्टी 50 चल रहा है उसी तरीके से ये ETF भी चलना चाहिए। अगर ट्रैकिंग एरर काफ़ी ज़्यादा होगा तो हमारा इंडेक्स कहीं और चल रहा है, ETF अगर उसको मैच नहीं कर रहा है, उसके साथ नहीं चल रहा है, तो हमें लॉस होगा, समझ हो, हमें लॉस होगा। तो हमको जितना कम ट्रैकिंग होगा, जितना एक्यूरेट वो एसबीआई का जो ETF है, जितना एक्यूरेट निफ्टी 50 को ट्रैक करेगा, कोई सा भी ETF है जितना एक्यूरेट ट्रैक करेगा उतना अच्छा हमारे लिए होगा। जैसे ही उसका उसमें ट्रैकिंग एरर आ जाएगा, उसका मतलब ये है कि वो हमारे लिए वहीं पे हमको कहीं ना कहीं लॉस फेस करना पड़ सकता है ETF के अंदर में, ठीक है। तो ये चीज़ समझना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है अगर आपको किसी भी ETF को बाय सेल बाय करके इन्वेस्ट करना है, इसमें पैसा डाल के रखना है। अब हम नेक्स्ट पॉइंट पर चलते हैं कि difference between mutual fund and ETF। इसका सिंपल सा है, कुछ नहीं। जब हम म्यूचुअल फंड की बात करते हैं एंड ETF की बात करते हैं, ठीक है, बहुत बड़ा डिफरेंस है। काफ़ी सारे लोगों को यही कंफ्यूजन होता है। देखो म्यूचुअल फंड में आपको क्या करना पड़ता है ना, एसआईपी करनी पड़ता है। एसआईपी करते हो या आप वन टाइम इन्वेस्टमेंट करते हो, है ना, हम पाँच हज़ार दस हज़ार की महीने की एसआईपी करते हो, या वन टाइम आप छः महीने का डाल दिया, एक साल भर का भी एक, एक बार में एक अमाउंट डाल दिया, आपको एक ईयर ऑन ईयर बारह परसेंट अठारह परसेंट ऐसा मिलता है, है नहीं, बारह परसेंट छः आठ दस बारह पंद्रह अट्ठारह बीस बाईस चौबीस, उसमें रिस्क भी कई सारे होते हैं, लेस रिस्की है ना, हाई रिस्की, मॉडरेट रिस्की, ऐसे ऑप्शंस आते हैं, है ना। कई सारी आपको म्यूचुअल फंड देखने को मिल जाते हैं। लेकिन म्यूचुअल फंड और ईटीएफ में काफ़ी बड़ा डिफरेंस है। म्यूचुअल फंड आप बाय करते हो, कभी आप जैसे आज मार्केट क्रैश किया, आपने बाय कर दिया, वो आपको कल देता है, ये भी देखने को मिलता है। लेकिन सेबी ने इसमें काफ़ी सारे चेंजेस ला दिए हैं कि सेम डे अगर कोई बाय करता है तो उसको सेम डे की वैल्यू पे ही वो चीज़ें मिले। लेकिन ईटीएफ में काफ़ी कुछ अलग है, ठीक है। कैसे? मेरे को यहाँ पर चाहिए कि यार मैं जैसे निफ्टी फिफ्टी को मैं अभी बाय करना चाहता हूँ, फॉर एग्जांपल मैं इसको बाय करना चाहता हूँ दो सौ बहत्तर, मैं यहाँ पे दो सौ सत्तर में बाय करना चाहता हूँ। मैंने यहाँ पर बाइंग के ऑप्शन पर क्लिक किया, मैं इन्वेस्टिंग में गया, मैंने लिमिट डाला कि नहीं भाई मुझे तो चाहिए ये दो सौ सत्तर पे, मैं नहीं चाहता, मुझे दो सौ सत्तर के आसपास अगर निफ्टी फिफ्टी क्या ये, ये ईटीएफ आता है टू हंड्रेड एंड सेवेंटी, क्योंकि निफ्टी को ट्रैक कर रहा है, यहाँ पर हज़ार क्वान्टिटी आती है, तो मैं यहाँ पर से इसको क्या करूँगा, बाय करूँगा। ये लिमिट ऑर्डर मैंने सेट किया, जब यहाँ पर आएगा, ठीक है, मैंने बाइंग का लिमिट ऑर्डर सेट किया, ये ऑर्डर लग गया, ये ओके लग गया चार्ट पर ऑर्डर। अब अगर यहाँ पे बाय किया मैंने तो मेरे को यहीं पे ही मिलेगा। अब ये चीज़ मेरे को जहाँ पर चाहिए मेरे को वहाँ पर मिलेगा। अब ये चीज़ आपको इसमें नहीं मिलेगी, किसमें, म्यूचुअल फंड में ये सब चीज़ें नहीं मिलती हैं। मैं चाहता हूँ यहाँ पर मैं पा-, पचास रुपये से पचास रुपये की बाय करूँ, या जितने का मैंने यहाँ पर लिमिट ऑर्डर डाला उतने का बाय करूँ, मैं जितने का बाय करना चाहता हूँ उतने का बाय कर सकता हूँ। मेरे को दो सौ पचहत्तर रुपये डालना है, मैं दो सौ पचहत्तर रुपये डाल सकता हूँ, दो लाख डालना है दो लाख डाल सकता हूँ। तो यहाँ पर फ्लेक्सिबिलिटी है, जितना चाहिए जब चाहिए, जब उठाना है जब बेचना है, सब कुछ मैं यहाँ पर कर सकता हूँ। लेकिन यहाँ पर कई सारी कॉम्प्लिकेटिव कॉम्प्लिकेशंस आती हैं, ठीक है। और म्यूचुअल फंड में आप एस I Ps के थ्रू काम करते हो, है ना, और वहाँ पर आपका म्यूचुअल फंड जो होता है, फंड हाउस होता है, उसके कई सारे टर्म्स कंडीशंस है, चीज़ें होती है, बहुत सारी टर्म्स एंड कंडीशंस तो आप हिडन रहती है, आपको कभी पढ़ते ही नहीं हो उनको। लेकिन इसमें ऐसा कुछ नहीं, इसमें आपको जैसा दिख रहा है आप वैसा इसमें काम कर सकते हो। लिमिट ऑर्डर में चाहना, मार्केट में उठाना, जहाँ उठाना वहाँ उठाओ, जब बेचना तब बेचो, इंट्राडे में ट्रेड करना करो, लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करना करो। इंट्राडे में करोगे तो फाइव एक्स का मार्जिन मिल जाएगा, यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं होता है। आई होप आपको ये डिफरेंस समझ में आया होगा। अब नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं कि बेनिफिट्स एंड ड्रॉबैक्स भी थोड़ा सा समझ लेते हैं। बेनिफिट्स तो काफ़ी ज़्यादा हैं, काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। डाइवर्सिफिकेशन, आपके पोर्टफोलियो का डाइवर्सिफिकेशन होता है, ठीक है। ईटीएफ्स के थ्रू आप अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्स कर सकते हो और काफ़ी अच्छा अभी ऑप्शन है लोगों के पास ईटीएफ्स में ट्रेड करने का। मैंने आपको बताया निफ्टी में आप नहीं कर सकते, स्टॉक्स में नहीं कर सकते, आपको दिख रहे over the period of time जो इंडेक्स हैं, ये सेक्टर्स हैं, काफ़ी अच्छे चल रहे हैं, है नहीं। अब उन सेक्टर्स के स्टॉक्स को आप बाय सेल नहीं कर सकते ना, आपको रिसर्च करनी पड़ेगी। लेकिन आप चाहते हो कि यार मैं ईवी सेक्टर में इन्वेस्ट करूं, मैं डिफेंस सेक्टर में इन्वेस्ट करूं, है ना, मैं एनर्जी सेक्टर में इन्वेस्ट करूं, मैं रियल्टी सेक्टर में इन्वेस्ट करूं, तो उसके जैसे जैसे ईटीएफ आते हैं आप उसमें इन्वेस्टमेंट करना चालू कर सकते हो। बहुत सही चलता है, बहुत अच्छा पैसा उसमें आपका बन सकता है। मीन्स अकॉर्डिंग टू इंडेक्स आपका पैसा ग्रो करेगा।
ठीक है। अकॉर्डिंग टू इंडेक्स, इस बात को ध्यान रखना, रिस्क बहुत कम होता है, ट्रांसपेरेंसी होती है, जहां बाय किया जैसे बाय किया, जो दिख रहा है जो चल रहा है वो आपके सामने है, ठीक है। लिक्विडिटी होती है, लिक्विडिटी है भाई, जब बेचना चाहते हो खरीदना चाहते हो खरीदो, जब बेचना चाहते हो बेचो, लेकिन थोड़ा लिक्विड आपका ETF होगा और बढ़िया है। अब मैंने आपको अभी कहा था कि जैसा इंडेक्स चल रहा है वैसे ये मोमेंटम देगा, जिस तरीके से इंडेक्स के अंदर ग्रोथ आ रही है वैसे ये मोमेंटम देगा। इसका मतलब क्या है, है ना, अकॉर्डिंग टू मार्केट कंडीशन ये चलता है। मार्केट जैसा चल रहा होगा, जैसा वो इंडेक्स चल रहा होगा वैसे ही उसका ETF चलेगा। इंडेक्स क्रैश करेगा ETF भी नीचे आएगा, इंडेक्स चलेगा ETF भी चलेगा। इसका मतलब क्या है, इसका जो ड्रॉबैक है वो ये है कि इसमें वॉलेटिलिटी आपको देखनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये चीज़ को ध्यान रखना। थोड़ा सा हिडन कॉस्ट होते हैं, जैसे थोड़ा हिडन कॉस्ट, जैसे आपका अगर मैं अगर मैं बात करूँ, अगर मैं यहाँ पर धन पर अगर इसको बाय सेल भी करता हूँ, कुछ भी करता हूँ, ठीक है, तो क्या होगा कि यहाँ पे मेरे को कुछ ब्रोकेज वगैरह, कुछ चार्जेस वगैरह तो पे करना ही पड़ेगा ना, तो वो कुछ हिडन कॉस्ट है वो मेरे को यहाँ पे बियर करनी पड़ती है बाय एंड सेल, सेल करते वक्त, तो वो चीज़ें हैं इसमें, ठीक है। तो ये इसके आपके बेनिफिट्स हो गए, ये इसके ड्रॉबैक्स हो गए। I hope आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। <clears throat> अब अब बात करते हैं how to find trade and buy ETF, कैसे बाय करोगे, कैसे ट्रेड करोगे। मैंने आपको इसके सब कुछ बेनिफिट्स वगैरह बता दे। सबसे पहले आपको देखना है कि यार सबसे अच्छा AUM, AUM किसका है, एसेट अंडर मैनेजमेंट किस ETF के पास सबसे ज़्यादा है। जैसे SBI की बात की थी मैंने, SBI का निफ्टी 50, ठीक है, निफ्टी 50 SBI का वो अगर आपको मिल रहा है, मतलब मैं आपको ऐसे रिकमेंड नहीं कर रहा, आपकी अपनी पर्सनल वो है, मैं सिर्फ आपको एग्जांपल बता रहा हूँ। इसके पास कितना है, 2 लाख करोड़ का है, ठीक है, 2 लाख करोड़ की इसके एसेट अंडर मैनेजमेंट है, इसका मतलब इसके पास अच्छी खासी एसेट है, तो मैं इसमें पैसा लगा सकता हूँ, क्योंकि कल के इनमें कुछ हुआ तो उसके एसेट्स को बेच के सरकार मुझे या पैसा हमारा निकल सकता है। लेकिन जिसके पास, जिसका AUM बहुत कम हो, उसमें इन्वेस्ट करने से बचे, पहली चीज़, ठीक है। ये हो गया एसेट की बात। दूसरा, जिस ETF के अंदर आपको लिक्विडिटी अच्छी मिल रही है, वॉल्यूम अच्छा मिल रहा है, ठीक है, वहीं पे आपको इन्वेस्ट करना है, वहीं पे बाय सेल करना है, ठीक है। अब उसके बाद बात करते हैं ETFs को अगर आपको ट्रेड करना तो आप इंट्राडे के अंदर ETFs को ट्रेड भी कर सकते हो, ओके। अब ये कैसे ट्रेड करेंगे, फॉर एग्जांपल ये है, आज देखो आज काफ़ी अच्छा हमारा यहाँ से एक रैली मिल रही है, है ना, निफ्टी 50 का ये चार्ट चल रहा है, निफ्टी 50 इंट्राडे के अंदर इस कुछ इस तरीके की मोमेंटम दिया हुआ है, ठीक है। तो इसकी ETF की मैं बात कर लेता हूँ, इसको मैं 5 मिनट में डाल लेता हूँ। ये देखो, ये है इसका ETF कैसे चला है, जैसे हमारा इंडेक्स चला है वैसे ही इसका ETF भी चला। 270 आया था, 270 के बाद इसने कितनी मोमेंटम दी, यहाँ पे देखना नीचे से 270 से अभी ये कितना गया है, यहाँ तक का इसने मोमेंटम दिया, तो इसने 1% का मोमेंटम इसने भी यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। तो मुझे 1% का मोमेंटम कैप्चर करना है, मैं यहाँ पे 1 लाख रुपए डालना चाहता हूँ, है ना। 270 के भाव मैंने 1 लाख रुपए डाला, मैंने 1% का मोमेंटम कैप्चर किया। मैं यहाँ पर बाइंग वाले ऑप्शन पर मैंने 270 पर उसको उठाया था, मैं 273 पर निकलना चाहता हूँ, मैं यहाँ पर इसको सेल आउट करके बेच के सेम डे के अंदर निकल जा, जा सकता हूँ, मेरे को फाइव एक्स मार्जिन मिल जाएगा, फाइव एक्स।
दो सौ सत्तर रुपये की चीज़ मुझे कितने मिल रही है, पचास रुपये मिल रही है। इंट्राडे के अंदर ट्रेड करके निकल जाओ, काफ़ी अच्छा बेनिफिट है। और मैं किसको ट्रेड कर रहा हूँ, मैं डायरेक्टली ट्रेड कर रहा हूँ निफ्टी फिफ्टी को, ठीक है, डायरेक्टली निफ्टी फिफ्टी को मैं यहाँ पर ट्रेड कर रहा हूँ। ओके, तो इस तरीके से आपको यहाँ पे ट्रेड करना होता है। और चला कैसे, जैसे निफ्टी फिफ्टी चला वैसे वो भी चला है। ओके, और निफ्टी फिफ्टी का भी आप देखोगे मोमेंटम यहाँ से कितना है, नीचे से ऑलमोस्ट एक परसेंट से ऊपर का ही कुछ मोमेंटम आया होगा। मैं यहाँ से लगाऊंगा, यस, एक परसेंट के आसपास का है। तो एक्यूरेट मतलब ट्रैकिंग करने की एक्यूरेसी काफ़ी अच्छी है। एक, एक, एक वन पॉइंट टू वन के आसपास इसकी मोमेंटम है और इसका भी यहाँ पर भी कुछ ऐसी अपने को यहाँ पर भी देखने को मिला है वन पॉइंट वन जीरो, तो वन परसेंट के आसपास का मोमेंटम इसमें भी आया है। तो इसी तरीके से आप ई टी एफ्स को ट्रेड कर सकते हो। बाकी अगर आपको ई टी एफ्स में ट्रेड करना है, कैसे ट्रेड करें, किस प्लेटफॉर्म में ट्रेड करें, तो मैं पर्सनली धन को यूज़ कर सकता हूँ, करता हूँ, मतलब डेली बेसिस पे। मेरा आज भी इसमें कुछ ट्रेड होगा, अगर आप देखोगे तो आज भी मेरा यहाँ पर कोई ट्रेड था इसमें, आप देखना इस पर पोजीशन मैंने डाली हुई है एक लाख कुछ, मैंने फिफ्टी परसेंट एक ही ट्रेड में बुक किया है, मैंने तो यहाँ पर ऑप्शंस को ट्रेड किया है। तो आप लोग ई टी एफ्स के अंदर काम करना चाहते हो, ई टी एफ्स के अंदर ट्रेड करना चाहते हो, तो धन में आपको हर एक चीज़ मिल जाएगा। E T F, mutual fund, equities, future, commodities, options के अंदर ट्रेड करना जो करना है आपको सारे ऑप्शंस यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहाँ से आप अपना ट्रेडिंग करना चालू कर सकते हो, ई टी एफ्स को बाय करके होल्ड करना चालू कर सकते हो, ई टी एफ्स को भी ट्रेड करना चालू कर सकते हो। <clears throat> किसी भी सेक्टर में, किसी भी सेक्टर के स्टॉक्स को आपको समझ में नहीं आ रहा है कि यार इन स्टॉक सेक्टर से स्टॉक्स को कैसे बाय करना है, कैसे सेल, सेल करना है, उसके ई टी एफ्स के थ्रू आप बाय सेल करके, ई टी एफ्स के थ्रू उनमें इन्वेस्ट करके आप अपना पैसा रख सकते हो। आपके पास दो सौ पिछहत्तर मतलब फॉर एग्जांपल अगर आपके पास जो अभी मैंने अभी आपको निफ्टी फिफ्टी का दिखाया था टू हंड्रेड एंड सेवेंटी थ्री चल रहा है, आपके पास दो सौ तिहत्तर रुपये है, तो इससे भी आप अपनी इन्वेस्टिंग चालू कर सकते हो, है ना। इंट्राडे ट्रेड करना तो फाइव एक्स आपको मार्जिन मिल रहा है, कितना फिफ्टी के पचास तिरपन रुपये के भाव पर आपको मिल जा रहा है, तो ट्रेड भी कर सकते हो, ठीक है। तो कम कैपिटल से ट्रेड भी करना है इंट्राडे के अंदर, इंडेक्स के अंदर, वो भी आपको कर-, करने को मिल जाता है, ठीक है। इन्वेस्ट करना है तो आप उसका ए यू एम जरूर चेक करें, लिक्विडिटी अच्छी होनी चाहिए। दूसरा चीज़ <clears throat> sector को करना है तो एक चीज़ समझना पड़ेगा, थोड़ा सा सेक्टोरियल इंडेक्स जितने होते हैं वो वोलेटाइल होते हैं, है ना। और लेकिन जो बेंचमार्क इंडेक्स होता है, जैसे निफ्टी बैंक निफ्टी एक बेंचमार्क, मतलब निफ्टी सेंसेक्स जो है बेंचमार्क इंडेक्स है, निफ्टी बेंचमार्क इंडेक्स है, वो थोड़ा स्टेबल रहते हैं, ठीक है। तो जैसे फिर निफ्टी है, मिड कैप है, स्मॉल आपका स्मॉल कैप है, इनको थोड़ा सा अगर आप ट्रेड करते हो या इनमें इन्वेस्ट करते हो तो एक चीज़ ध्यान रखना कि यहाँ पर थोड़ा सा वॉलेटिलिटी आपको देखने को मिल सकती है, ठीक है, क्योंकि वो सेक्टोरियल इंडेक्स है, वो सेक्टर्स के स्टॉक्स नीचे ऊपर जाएंगे, है ना। EV sector, defence sector, energy sector और भी कई सारे सेक्टर्स हैं, उन सेक्टर्स के ई टी, ई, आप, ई टी एफ्स में अगर इन्वेस्ट करते हो तो उनके अंदर वॉलेटिलिटी देखने को मिल सकती है। सेक्टोरियल इंडेक्स के बजाय आप क्या है जो मतलब नॉर्मल जो इंडेक्स है, इंडेक्स की ईटीएफ उसमें काम करो, सेक्टोरियल ईटीएफ में थोड़ा सा दूर रहना, क्योंकि वॉलेटिलिटी के चक्कर में आपके लॉसेस भी लग सकते हैं। सो I hope आपको ईटीएफ के बारे में समझ में आया होगा। बाकी इन डिटेल हर एक चीज़ के बारे में सीखना है, Stock market के बारे में सीखना है, आप मेरा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। वेबसाइट का मैंने यहाँ पे क्यू आर कोड दिया है, इसको भी आप स्कैन करके <clears throat> अपने ऐप को डाउनलोड करके चीज़ें वहाँ पर सीख सकते हैं। काफ़ी अच्छे डिस्काउंटेड प्राइस में आपको सीखने के लिए चीज़ें आपको मिल जाएंगी, ठीक है। बाकी Strategies पर काम करना है, Strategy भी आपको मिल जाएगा। मास्टर क्लास भी चाहिए, स्कैल्पिंग किसको करना है वो भी मिल जाएगा। तो ऐप जरूर डाउन-, डाउनलोड कर लीजिएगा। बाकी लाइव मार्केट में जो भी अपडेट्स होता है वो मैं अपने टेलीग्राम पर शेयर कर देता हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और अगर आपको ट्रेड करना है, कहाँ से ETF बाय सेल करोगे, किस प्लेटफॉर्म से करोगे, तो धन से वो आप कर सकते हैं, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो अपने दोस्तों के साथ। Till then bye bye, see you, जय हिंद।